Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में संचार से रिलेटेड जो है MCQ discuss करने वाले हैं। और आप देख सकते हैं कि जितने भी क्वेश्चंस मैं इस वीडियो में लिए हैं वो सारे के सारे 2019 के एग्ज़ाम्स में पूछे गए हैं, यानी कि हाल के जितने भी क्वेश्चंस संचार से बने हैं और पूछे गए हैं NTA के द्वारा, वो सभी क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किए हैं। तो एक प्रकार का रिवीजन वीडियो है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि ऐसी ही रिवीजन वीडियो आपको मिलते रहे। और अगर आप हमारी पहले की एक्सप्लेनेशन वाली वीडियोस को देखना चाहते हैं तो लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, जहां पर आप क्लिक करके हमारी पहले की वीडियोस को भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन ये है कि आप देख सकते हैं इसमें हमें करना है सुमेलित, ठीक है, सुमेलित करना है। तो मैं बता दूं कि एक तरफ दे रखा है यहाँ पर सम्प्रेषण के तत्व, यहाँ पर सम्प्रेषण और संचार एक ही है तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। तो सम्प्रेषण के तत्व हमें एक तरफ दे रखे हैं और दूसरी तरफ दे रखे हैं प्रकम भाग का विवरण दे रखा है। तो यहाँ पर संप्रेषक का संबंध जो हो जाएगा वो हो जाएगा संवेदी अंग से, ठीक है ना, संवेदी अंग से हो जाएगा। और आग्राहक का जो संबंध है वो मस्तिष्क से होता है, जबकि संदेश का जो संबंध होता है वो होता है विद्युत चुंबकीय आवेग से, ठीक है। और माध्यम जो है, माध्यम ये हो जाएगा केंद्रीय स्नायु तंत्र, ठीक है ना। तो ये हमारा मिलान हो गया। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, option number C. आप देख सकते हैं क्वेश्चन पूछा गया था जून 2019 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मधुमक्खियों का नृत्य जो दूसरी मधुमक्खियों को भी यह बताता है कि मधुर रस कहाँ मिलेगा, किसका उदाहरण है? ये किसका उदाहरण है? तो सही आंसर है ये ऑप्शन नंबर बी, इसे हम कहते हैं समूह संचार, ठीक है, इसे हम कहते हैं समूह संचार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों से संचार का सही क्रम चुनिए। संचार का सही क्रम हमें इसमें चुनना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, option number C, विगोपन, ठीक है, फिर सूचना, फिर प्रत्यायन, फिर व्यवहार, फिर व्यवहार संबंधी परिवर्तन, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। क्रम में लगाने वाले सवाल जो है वो ज़्यादा पूछे जाते हैं संचार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक मास मीडिया का कार्य है? ठीक है, मास मीडिया का कार्य इसमें पूछा जा रहा है। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, संस्कृतियों को प्रसारित करना। ठीक है, संस्कृतियों को प्रसारित करना। ठीक है, यही एक ऑप्शन है जो इससे मैच कर रहा है, जबकि जितने भी ये हैं ये अलग अलग कार्य से जुड़े हुए हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक क्लासरूम स्थिति की दशा में एक शिक्षक किसी समस्या के हल पर पहुंचने में समूह चर्चा का आयोजन करता है। ठीक है, प्रयुक्त संचार के प्रतिमान की दृष्टि से इसे कहा जाएगा, क्या कहा जाएगा इसे? तो इसे कहा जाएगा क्रियान्वितकारी प्रतिमान। ठीक है, क्रियान्वितकारी प्रतिमान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज का मीडिया समाज समीकरण मुख्यता है। आज का मीडिया समाज समीकरण मुख्यता है। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, उपभोक्ता सचेत। उपभोक्ता सचेत। ठीक है ना, आज का मीडिया जो है वो उपभोक्ता सचेत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम्प्रेषण के संज्ञानात्मक क्षेत्र में निम्नलिखित में से किससे संबंधित मामले शामिल हैं? क्वेश्चन मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूं कि सम्प्रेषण के संज्ञानात्मक क्षेत्र में निम्नलिखित में से किससे संबंधित मामले शामिल हैं? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ज्ञान। ऑप्शन नंबर बी, ज्ञान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कक्षा में विद्यार्थी को एक प्रभावी श्रोता होना चाहिए, उसे डैश ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, यानी एक प्रभावी श्रोता होने के लिए उसे किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है अकादमिक पाठ्य का और संप्रेषण विकर्षणों का। ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, तीसरा और चौथा। ठीक है, तीसरे और चौथे का जो दे रखा है उस पर ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूंकि अन्य लोगों के साथ सर्वाधिक अन्योन्य क्रिया अति सतही पर होती है तो अच्छी अच्छी डैश करना काफ़ी कठिन हो जाता है। ठीक है ना, तो उसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, पूर्वानुमान। ठीक है ना, पूर्वानुमान करना जो है वो काफ़ी कठिन हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम संप्रेषण और कक्षा में होने वाले संप्रेषण में सूचना एवं विषय वस्तु के प्रक्रमण प्रक्रिया को डैश कहा जाता है। ठीक है ना, डैश कहा जाता है, क्या कहा जाता है उसे? तो सही आंसर इसका option number B, gate keeping कहते हैं इसे। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट, सॉरी बी इसका करेक्ट आंसर है।
Gate keeping, gate keeping. Next question है, अब यहाँ पे देखिए कथन और तर्क दे रखा है, कथन और तर्क। तो कथन क्या कहता है कि प्रतिरोध के साथ कोई संस्कृतिकरण घटित नहीं होता है, ठीक है, ये तो कथन क्या रखा है। तर्क क्या दे रखा है? तर्क ये दे रखा है कि लोगों के अपने मूल्य और स्वहित होते हैं जो संप्रेषित संवाद को परिशोधित करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ए जो है वो गलत है, आर जो है वो सही है, यानी जो तर्क दिया गया है वो सही दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पर, कक्षा शिक्षण के संदर्भ में मुस्कान या मुरकुटी तनाव का उपयोग जब अवाचिक संकेत के रूप में किया जाता है तो इससे निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत प्रकार्य संपन्न होता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रकार्य प्रतिस्थापन। प्रकार्य प्रतिस्थापन। देखिए ये सब मैंने जो है अपनी एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो में करवा रखा है, उसे नहीं देखा तो आप ज़रूर देख लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी टॉपिक मैंने ऑलरेडी कवर करवा रखे हैं, तब इसके जो MCQ हैं मैं करवा रहा हूँ, ठीक है ना। अगर वो वीडियो देख रखी है आपने तो आप इजीली इसे सॉल्व कर पा रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दे रखा है वो दे रखा है, अच्छा इसमें भी हमें मिलान करना है। एक तरफ दे रखे हैं श्रोता के प्रकार और दूसरी तरफ है इनकी विशेषताएं, ठीक है, इनकी विशेषताएं, ठीक है। तो इनका मिलान कर लेते हैं हम लोग। तो गैर श्रोता अन्य ये पहले वाले से जुड़ेगा, ठीक है ना। सीमांत श्रोता जो होता है सूचना के प्रति यदा कदा की ही ध्यान देता है, तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन चौथा, ठीक है ना। तो इस तरीके से मैं जो सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरे का इस प्रकार हो जाएगा दूसरा, तो सही आंसर हो जाएगा option number D, option number D इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी आप देख सकते हैं। श्रोता के प्रकार मैंने ऑलरेडी आपको बताए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवाचिक सम्प्रेषण मुख्यतः होता है, किस प्रकार का होता है ये? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, असंरचित, असंरचित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अच्छे संप्रेषणकर्ता को निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का अनुसरण करना चाहिए? किस सिद्धांत का अनुसरण करना चाहिए? तो इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, ऑप्शन नंबर डी यानी कि पहला, चौथा और पांचवा, पहला, चौथा और पांचवा। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपका कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है, नहीं तो फिर मुश्किल हो जाती है इस टाइप के सवाल को करने में, ठीक है। तो याद रखें आप। तो इसमें दे क्या रखा है, एक अच्छा संप्रेषणकर्ता को निम्नलिखित में से किस सिद्धांत का अनुसरण करना चाहिए। तो पहले उसे संगठित रहना चाहिए, दूसरा उसे माध्यम में सामंजस्य स्थापित करना चाहिए और उसे कहानी कहने की विधा को वरीयता देनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किन तत्वों को कक्षा में अच्छे संप्रेषण के लिए अपनाया जाता है, अपनाया जाता है, ठीक है, ठीक है। तो इसमें भी हमें चुनना है कि कौन कौन से वो तत्व जो हैं होते हैं। तो मूर्तिता और शिष्टाचार और सुसंगति इसका सही आंसर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षागत परिस्थिति में संप्रेषण करते समय निम्नलिखित में से कौन से उपागम को सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है, सर्वाधिक उपयुक्त माना जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number D, option number D तदनुभूतिक एवं प्रयोजनवादी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संप्रेषण में पराभाषिक कहलाते हैं, दिए गए कूट में से अपने उत्तर चुनिए, ठीक है। तो सही आंसर है इसमें से ऑप्शन नंबर डी, पहला, चौथा और पांचवा, यानी कि ध्वनि का उतार चढ़ाव और विरामों का उपयोग और वाणी दर और प्रबलता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर जो है आपको कमेंट में बताना है। इसे ध्यान से आप देख सकते हैं, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें या फिर वीडियो को पॉज करें और पढ़ें अच्छे से। इसका आंसर आपको मुझे कमेंट में बताना है, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चंस आप देख सकते हैं exam में पूछे गए हैं। तो ये वीडियो आपके लिए सुपर Important हो जाएगी अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं नेट की एग्जाम्स के लिए तो, ठीक है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, आगे के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे कल। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.